जो अपने रस के कारण, अपने गीतों के कारण, अपने माधुर्य के कारण और <clears throat> बहुत ही सुंदर ढंग से, बहुत ही प्यारे ढंग से जो है वो अपनी कविता को एक गीत में बांधकर, एक सुर में बांधकर हमारे सामने प्रस्तुत करते हैं। तो बिना किसी भूमिका के पूरे मन और आदर के साथ मैं बुलाना चाहूं, चाहूंगा, आह्वान करना चाहूंगा आदरणीय BHAGWAN SAHAY PAREEK साहब का। स्वागत सर आपका।
तो मैं इस फाग के महीने में वसंत उत्सव सब जगह मनाया जा रहा है, उसमें आदरणीय संतोष जी ने मुझे यहाँ बुलाया, उनका धन्यवाद। आदरणीय किशोर जी, प्रज्ञा जी, मैं अपनी बात फागन महीने में फागोत्सव में कि फागण महीनो प्रेम को बरसे रंग गुलाल, फागण महीनो प्रेम को बरसे रंग गुलाल, गोरा तो काला लगे काला हो जा लाल, लुगाया नाचे गावे चंग डप ढोली बजावे, लुगाया नाचे गावे चंग डप ढोली बजावे। और दूसरा कि मस्ती तन मन में चढ़ी होठा पे मुस्कान, मस्ती तन मन पे चढ़ी होठा पे मुस्कान, गीत रसीला गा रया टाबर वृद्ध जवान, महीनों फागणी आयो रंगा रंग रंग जमायो, महीनों फागणी आयो रंगा रंग रंग जमायो। और मैं बताऊं कि राधा और कृष्ण को नाम लिया बिना या फागण को महीनो होली की बात अधूरी छे। तो एक दुमदार दोहो कि काना बिन राधा नहीं राधा के बिन कान, काना बिन राधा नहीं राधा के बिन कान, प्रेम रंग में गा रही या मुरली की तान, गोपियां ग्वाला नाचे प्रेम की भाषा बाचे, गोपियां ग्वाला नाचे प्रेम की भाषा बाचे। तो प्रेम की भाषा जड़ चेतन पशु पक्षी सब गावे, समझ लो फागण को महीनो आगो। और हमारे राजस्थान में तो बारह महीना ही रंग बरसे। उनका मैं दो तीन बंदा आपने सुनाऊं कि हंसती गाती धोरा धरती, हंसती गाती धोरा धरती पावे नहीं जहान में। बारह महीना ही रंग बरसे मारे राजस्थान में।
क्या बात है, क्या बात है।
अरे बारह महीना ही रंग बरसे मारा राजस्थान में। और बारह महीना का बारह बंद छे, लेकिन मैं आपने कुछ ही सुनाऊं।
हाँ जी,
शरद पूर्णिमा वह भी एक प्रेम रस को प्रतीक होवे कि धवल चांदनी शरद पूर्णिमा रोग दोष में टणहाली।
सही बात है। क्या सही
धवल चांदनी शरद पूर्णिमा रोग दोष में टणहाली। जगमग पांच दिना को मंगल पर्व मनावा दीवाली। और सुख सावत्री ब्रह्मा पूजन पुष्कर का स्नान में।
क्या बात है, क्या बात है।
बारह महीना ही रंग बरसे मारा राजस्थान में।
राजस्थान, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
और गया दिना में अब की बार तो सर्दी बहुत ही जोर की पड़ी, तो केवल पोस को महीनों कि मैना माघ जोर की ठारी दांत कटा कट बोले जी।
जोर की पड़ी। हम्म, सही है। <laughs>
मैना माघ जोर की ठारी दांत कटा कट बोले जी। सीरो बाटी और चूरमा गुड़ को लपटो घोले जी। अरे मेवा मेथी गोंद मिलावा, मेवा मेथी गोंद मिलावा लाडू का सामान में।
क्या बात है।
बारह महीना ही रंग बरसे मारा राजस्थान। और देखो फागण कि फागण में फागणियों सागे बरसावे रंग झारिया जी। पिचकारियां झारिया से रंग बरसा रहा छे।
हाँ,
फागण में फागणियों सागे बरसावे रंग झारिया जी। बालक बूढ़ा जवान न चूके मारे भर पिचकारिया जी। अर गीत धमाल चंग बाजे, गीत धमाल चंग बाजे, मिसरी गुल रही छे कान में। बारह महीना ही रंग बरसे मारा राजस्थान में।
बहुत बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
अरे और चूंकि होली का तुरंत दूसरे दिन गणगौर आवे या एक बंद और पड़ और फिर मैं आपने आज की बात पूरी करूंगा कि चेत मास में घर घर पूजे छे ईसर गण गौर जी।
हाँ,
चेत मास में, चेत मास में घर घर पूजे छे ईसर गण गौर जी। फोग सांगरी कैर आमली। होली के ठीक दूसरे दिन धुलंडी से ही गणगौर पूजन हो रहो है। तो मैं आपने या अंतिम बंद, हालांकि पूरा बारह महीना का खूब रस भरेड़ी बात छे, त्योहार छे, लेकिन अंतिम बंद का रूप में अभी मैं अपनी बात पूरी करबो चाहूं कि चेत मास में घर घर पूजे छे ईसर गण गौर जी। चेत मास में घर घर पूजे छे ईसर गण गौर जी। फोग सांगरी कैर आमली सरस्यूं ले यही लोर जी। अर प्रेम बधावे बोर प्रेमली, मारे चोमू का प्रेमली बोर जद से ही वैलेंटाइन डे आवे ऊ बगत से फल फूल और इतना रसीला मीठा हो जावे कि दुनिया भर में चोमू का प्रेमली बोर प्रसिद्ध है। हाँ तो मैं आपने बताऊं, अरे बोर बधावे बोर पेमली अधरा पे मुस्कान में, बारह महीना ही रंग बरसे मारा राजस्थान में, बारह महीना ही रंग बरसे मा। और अरे हस्ती गाती धोरा धरती पावे नहीं जहान में, बारह महीना ही रंग बरसे मारा राजस्थान में, बारह महीना ही रंग बरसे मारा राजस्थान में। नमस्कार।
तो दोस्तों, आपने देखा कि कितने खूबसूरत ढंग से, कितने प्यारे ढंग से उन्होंने राजस्थान को प्रेम से सराबोर कर दिया। ये उनकी कविता की खूबी है। मुझे सुनने के बाद मेरे हृदय में जो सबसे पहली बात आई वो ये कि कबीरदास जी ने सच कहा है, पोथी पढ़ पढ़ जग मुआ पंडित भया न कोई, अरे ढाई आखर प्रेम का पढ़े सो पंडित होए। बस वो गीतों के माध्यम से जो अभी BHAGWAN SAHAY PAREEK ने जो गीत गाया है, अगर वो प्रेम के ढाई शब्द हम जीवन में सीख लें तो हमारा जीवन सफल हो जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद सर, इतना सुंदर गीत सुनाने के लिए।